प्यारे बच्चों, आज हम पाठ दो का व्याकरण भाग शुरू करेंगे, जिसका विषय है उपसर्ग व प्रत्यय। आपको पता है उपसर्ग व प्रत्यय के बारे में? उपसर्ग व प्रत्यय क्या होते हैं? जिस तरह हमारे अंग्रेज़ी भाषा में प्रीफिक्सेस और सुफिक्सेस वर्ड होते हैं ना, उसी तरह हमारे हिंदी में उपसर्ग व प्रत्यय होते हैं। उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं, यानी शब्द का वो हिस्सा होते हैं जो मूल शब्द के आगे लगता है। ठीक है? जिस तरह मूल शब्द क्या है? चाहा मूल शब्द है, उसमें हम अनुपसर्ग लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? अनचाहा, अनमना, अनजाना, अनदेखा, अनसुना, अन बोल अनमोल। ठीक है? इस तरह से हम अनुपसर्ग लगाकर एक नए, बहुत सारे नए शब्द बना सकते हैं। ठीक है? अन अन जो उपसर्ग लगाते हैं ना, उससे पूरा शब्द का अर्थ ही बदल जाता है। और इसी तरह प्रत्यय होते हैं, जो उपसर्ग होते हैं, वो हमारे शब्द के आरंभ में लगते हैं और प्रत्यय जो है, वो शब्द के अंत में लगते हैं। यानी मूल शब्द के अंत में जो शब्दांश लगकर शब्द का एक नया अर्थ देते हैं, उसे क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। जैसे ना जो है वो एक प्रत्यय है और ये हमारे बहुत सारे शब्द हैं, जैसे लिख। लिख में ना प्रत्यय जोड़ेंगे तो लिखना, सुनना, बोलना, हंसना, चलना, पढ़ना, ऐसे ही हम ना प्रत्यय जोड़कर हम नया शब्द बनाते हैं। ठीक है? उपसर्ग जो है वो हमारे शब्द के शुरू में लगते हैं और प्रत्यय जो है वो अंत में लगते हैं। अब देखिए, उपसर्ग की परिभाषा क्या होती है? वे शब्दांश, यानी शब्द का वह अंश जो किसी शब्द, मूल शब्द के आगे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला दे या उसको एक नया अर्थ प्रदान करे। वे क्या होते हैं? वे उपसर्ग होते हैं। जैसे ये हमारे देखिए पुस्तक में दिए हुए हैं ना, उपसर्ग दिए हैं, जैसे अ उपसर्ग, आ उपसर्ग, अनु उपसर्ग, उप उपसर्ग, स, सु, वी, प्र, कु, ये बहुत सारे उपसर्ग हैं। फिर उनका हर एक उपसर्ग का कोई ना कोई अर्थ होता है, फिर हम उनसे नया शब्द बनाते हैं। जैसे आ का क्या अर्थ है? अभाव या निषेध, ठीक है। उसी तरह आ का तक पूर्ण, अनु का पीछे या समान। तो इससे शब्द हम क्या बना सकते हैं आ उपसर्ग से? अनाथ, अचल, अज्ञान, अज्ञात, अभाव, ऐसे बहुत सारे शब्द बन सकते हैं और वो उसका एक अपना अर्थ होता है, ठीक है? और इसी तरह जैसे स से हम, स का क्या अर्थ होता है? स उपसर्ग का अर्थ होता है सहित, साथ या अच्छा। जैसे हम बना सकते हैं सुपुत्र। सुपुत्र मतलब अच्छा पुत्र, सपरिवार यानी पूरे परिवार के सहित। ऐसे ही सजल यानी अच्छा जल, ठीक है? इसी तरह वी है, वी का अर्थ होता है विशेष या भिन्न, यानी विनाश, विजय, विज्ञान, ये शब्द हम बना सकते हैं वी उपसर्ग से। इस तरह हमारे बहुत सारे उपसर्ग होते हैं और प्रत्येक उपसर्ग का अपना एक निश्चित अर्थ होता है। ठीक है, समझ आ गया आपको उपसर्ग और प्रत्यय। अब देखिए प्रत्यय क्या होते हैं। वे शब्दांश जो किसी शब्द के पीछे लगकर उसके अर्थ में परिवर्तन ला दें या उसे एक नया अर्थ प्रदान करें, उसे प्रत्यय कहते हैं। दोनों का डिफरेंस देखो, जो हमारा उपसर्ग है वो शब्द के आरंभ में लगता है और प्रत्यय जो है अंत में लगता है। समझ आ गया आपको? जैसे सब्जी, सब्जी एक शब्द है, मूल शब्द है, उसमें हमने वाला प्रत्यय लगाकर नया शब्द क्या बनाया? सब्जी वाला। इसी तरह धन एक मूल शब्द है, उसमें वान प्रत्यय लगा दिया, धनवान। इसी तरह दयावान, बहुत सारे शब्द बना सकते हैं हम। जैसे चित्र शब्द है, उसमें कार लगा दिया प्रत्यय हमने, तो क्या बना? चित्रकार, मूर्तिकार। इसी तरह बहुत सारे शब्द बनेंगे। दुकानदार, ठीक है। अब हमने ये सब दिए, देखा आपने, प्रत्यय जो है वो शब्द के अंत में लगते हैं और उपसर्ग जो है वो शब्द के आरंभ में लगते हैं। इस तरह से अब देखिए हम अपने प्रश्न करेंगे। अभ्यास नंबर दो, अभ्यास नंबर दो में हमें क्या दिया है? प्रश्न एक दिया है, निम्नलिखित उपसर्गों से नए शब्द बनाइए। आपको उपसर्ग दिए हैं, प्रति उपसर्ग, उसे नया शब्द बनाना है। प्रति उपसर्ग लगाकर हमें दो नए शब्द बनाने हैं। कैसे बना सकते हैं? जैसे प्रतिहार, प्रतिदिन। इसी तरह उप उपसर्ग लगा के बनाना है, उपहास, उपकार, ठीक है। और वन बद लगा के करना है, बदसूरत, बदबू, बदनाम, ऐसे बहुत सारे बन सकते हैं। आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं और अपनी मर्जी से भी कोई अपने नए शब्द बना सकते हैं। बे उपसर्ग लगा के बनाएंगे, बेकार, बेईमान। परि उपसर्ग से हम बना सकते हैं परिहास, परिवहन, ठीक है। और आप अपने अलग से भी शब्द बना सकते हैं, जरूरी नहीं है आप यही शब्द लिखें। अब प्रश्न दो में क्या है, आपको प्रत्यय दिए हैं, इन प्रत्ययों से आपने नया शब्द बनाना है। जैसे कौन सा प्रत्यय है? इला प्रत्यय है, वान प्रत्यय है, ती प्रत्यय है, दार प्रत्यय है। इला में जो है वो पूरा ई इला नहीं लिखते, बड़ी ई है, यानी शब्द में रंगी, रंग रंग शब्द है। शब्द हमारा मूल शब्द क्या है? रंग। उसमें इला प्रत्यय लगाया, बन गया रंगीला। ऐसे ही रस शब्द है, इला प्रत्यय लगाया तो रसीला। इस तरह वान लगाना है, दयावान, धनवान, ऐसे ही आप और भी डिफरेंट वर्ड भी बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं आप यही शब्द बनाएँ। अब ती प्रत्यय से गिनती, विनती, गिरती, भरती, करती, इस तरह से शब्द बनाएँगे। दार से दुकानदार, समझदार। अब आता है हमारा प्रश्न नंबर तीन। नीचे दिए गए उपसर्ग का उनके अर्थ से मिलान करना है, फिर नया शब्द भी बनाना है उस उपसर्ग से, जैसे अति, हर, कु, चो, सु, ना। तो ये क्या है? हमारे उपसर्ग हैं और यहाँ अर्थ दिए हैं। अर्थ जो है वो उल्टे सीधे, जैसे अति का क्या अर्थ होता है? अधिक, सेकंड वाले से मैच कर देंगे। हर का क्या होगा? हर का होगा सभी, यानी हर एक। नया शब्द हर से क्या बनेगा? हर एक। अति से अत्यधिक। और कु शब्द है, कु उपसर्ग है तो कु का क्या अर्थ होता है? कु का अर्थ होता है बुरा, कोई चीज, जैसे कुपुत्र, कुमार्ग, ऐसे बना सकते हैं हम। तो कुरूप, ऐसे कोई भी शब्द बन सकता है। चो, चो का अर्थ होता है गणना में चो जो है गिनती में आता है ना, तो चो का अर्थ है चार, चौराहा, चौगुना, कुछ भी ऐसे बना सकते हैं। सु का अर्थ होता है, हमारा सु का अर्थ होगा अच्छा, अच्छा, सुपुत्र, यानी सु, सुमार्ग, सुपुत्र, कुछ भी सु उपसर्ग लगाकर पहले उसे मैच करेंगे, फिर उसका शब्द बनाएँगे। ना का अर्थ है नहीं, जैसे ना समझ। तो इस तरह से आपने ये उपसर्ग लगा के आपने नया शब्द बनाना है। अब आपका आता है प्रश्न नंबर चार, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। इसमें क्या है, आपको दिया है डैश किसी शब्द के आगे लगकर उसे नया अर्थ प्रदान करता है। क्या शब्द के आरंभ में क्या लगता है? उपसर्ग। क्या लगता है? उपसर्ग। उपसर्ग जो है वो शब्द के आरंभ में लगकर उसे नया अर्थ प्रदान करता है। इसी तरह होता है किसी शब्द के पीछे लगकर उसे नया अर्थ प्रदान करने वाले को क्या कहते हैं? पीछे क्या लगता है? प्रत्यय। प्रत्यय जो है वो मूल शब्द के अंत में लगकर उसे एक नया अर्थ प्रदान करता है। अब आता है ये देखिए, डैश का अपना एक विशेष अर्थ होता है। किसका अर्थ होता है? उपसर्ग का, क्योंकि प्रत्यय का तो कोई अर्थ होता ही नहीं है, तो उपसर्ग का होता है ना अर्थ। उपसर्ग का अपना एक विशेष अर्थ होता है हर एक उपसर्ग का। जैसे कु उपसर्ग है तो कु का बुरा है, ना का बिना, प्र का प्र उपसर्ग का क्या अर्थ है? अधिक। ऐसे हर एक उपसर्ग का अपना एक अर्थ होता है।
अब ये देखिए लास्ट है घ हमारा, डैश का अपना कोई अर्थ नहीं होता। जैसे प्रत्यय और उपसर्ग ऑप्शन में दिया है आपको ये तो किसका अर्थ नहीं होता? प्रत्यय का, क्योंकि उपसर्ग का तो जितने भी उपसर्ग हैं उन सब का कोई ना कोई अर्थ होता है, लेकिन प्रत्यय का अर्थ नहीं होता है। आपने इनको ध्यान से पढ़ना है एक बार फिर। और अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा अनुच्छेद लेखन, वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे।